दोस्तों अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो और लॉन्ग टर्म के लिए आप भी एक अच्छा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो मैं आज आपको बताऊंगा golden crossover के बारे में। तो दोस्तों हमें फ़िलहाल जो है Dhan का वेबसाइट खोलना है और Dhan के वेबसाइट पे आप देख सकते हो मेरे स्क्रीन पे कि निफ्टी फिफ्टी हम मैंने खोल के रखा है, इसकी प्राइस क्या चल रही है अभी और इसकी प्रोग्रेस क्या हो रही है ये आप इस एरो से देख पा रहे हो। दोस्तों अभी जो है हमें चार्ट खोलना है, चार्ट आप यहाँ से खोल सकते हो और यहाँ पे आप देख सकते हो निफ्टी फिफ्टी का चार्ट आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इस चार्ट में कि यहाँ पे दो लाइन क्रॉस हो रही है। ये लाइन जो है हमने अलग-अलग इंडिकेटर लगाई है और इस लाइन के बाद अगर आप इसकी ट्रेंड देखोगे तो चार्ट काफ़ी ऊपर जा रहा है, यानी प्रॉफिट जो है अगर आप उस पॉइंट पे, अ, जो भी है स्टॉक खरीदते हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है। दोस्तों यहाँ पे आप दो लाइन देख सकते हो और इन ये दो लाइन क्या इंडिकेट करती है मैं अभी बता देता हूँ। एक लाइन यानी ग्रीन वाली जो है वो इंडिकेट करती है शॉर्ट टर्म, अ, moving average और दूसरी जो है यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने दो सौ दिन पे सेट करी हुई है, वो है लॉन्ग टर्म moving average. और ये सेट कैसे कर सकते हैं मैं अभी बता दूंगा आपको। फिलहाल जो है मैंने लगाए हुए इंडिकेटर्स क्लियर कर दूंगा। इंडिकेटर कहाँ दिखते हैं दोस्तों, यहाँ पे एफ एक्स करके एक आइकॉन दिखेगा, एफ एक्स में आपको इंडिकेटर दिखते हैं तो उस पर क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे इंडिकेटर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि average price, true price, Bollinger bands, candle crawl stop, तो काफ़ी ज़्यादा है जो आप चाहते हैं यहाँ पे कर सकते हैं। तो फिलहाल जो है दोस्तों हमें फु-, ढूंढना है moving average यानी ई एम ए। तो यहाँ पे हम ई एम ए टाइप भी कर सकते हैं सर्च बार में और यहाँ पे आप देख सकते हो moving average एक्सपोनेंशियल आ चुका है। इस पे मैंने एक बार तो क्लिक कर लिया, पर हमें जो है दो लाइन चाहिए तो हम एक बार और क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दो लाइन आ चुके हैं। तो इसमें आपको सेटिंग्स में जाना है, सेटिंग्स में जाकर आपको इनपुट स्टाइल और विजिबिलिटी दिखती है, तो इनपुट्स में जाइए और यहाँ पे लेंथ जो है पहले की फिफ्टी कर दीजिए और यहाँ पे स्टाइल में चले जाइए और इसका कलर जो है हम थोड़ा बहुत चेंज कर देंगे ताकि हम डिफ्रेंशिएट कर पाएँ। तो यहाँ पे जो है हमने एक लाइन ब्लैक कर दी है और यहाँ पे आप थिकनेस अगर चाहते हो तो वो भी सेट कर सकते हो। फिर यहाँ पे हम बंद कर देंगे और दूसरा जो है उसके भी सेटिंग्स में चले जाएंगे। यहाँ पे जो है इनपुट्स में चले जाइए और टू हंड्रेड पे सेट कर लीजिए। और ये दोस्तों लेंथ जो है हम टू हंड्रेड इनपुट तो कर रहे हैं, पर ये जो है वो एक्चुअली टू हंड्रेड डेज है यानी दिन। इसके स्टाइल में जाके इसका भी कलर चेंज कर लीजिए। तो फिलहाल जो है मैंने अभी पर्पल कर दिया है इसको। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दो लाइन दिख जा रही है और रेड वाला जो है हमने पचास दिन यानी शॉर्ट टर्म के लिए सेट कर रखा है और दूसरा जो है वो पर्पल कलर में और दो सौ दिन के लिए सेट कर रखा है यानी लॉन्ग टर्म में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो शॉर्ट टर्म वाला जो है वो नीचे से कट कर रहा है लॉन्ग टर्म वाले लाइन को। तो हम यहाँ पे एक अज्यूम कर सकते हैं कि ये golden crossover है यानी ट्रेंड जो है यहाँ से ऊपर जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रेंड एक्चुअली ऊपर चले जा रहा है, तो इसको कहते हैं golden crossover. तो फिर दोस्तों बात आती है कि आप आज के दिन में कौन से, अ, स्टॉक्स जो है उनमें golden crossover हो चुका है, ये कैसे ढूंढेंगे। तो यहाँ पे जो है हम ScanX के वेबसाइट पे चले जाएंगे। तो दोस्तों हम जो है ScanX dot trade के वेबसाइट पे आ चुके हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के लिए आपको Dhan के द्वारा लॉगिन करना है।
तो ऑलरेडी आपके पास Dhan का अकाउंट होना चाहिए। अगर Dhan का अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाक से आप अकाउंट बना लीजिए। फिर यहाँ पे जो है दोस्तों हम जाएंगे स्क्रीनर्स में। तो यहाँ पे स्क्रीनर्स में दोस्तों साइड बार में हमें मिल जाएंगे टेक्निकल स्क्रीनर्स। टेक्निकल स्क्रीनर्स में हमें डेथ क्रॉसओवर और golden crossover दोनों दिख जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कि आज के दिन में जो भी स्टॉक्स का golden crossover हो चुका है वो सब स्टॉक्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। हालांकि आपको एक अलर्ट वगैरह नहीं मिलेगा, पर आपको यहाँ पे स्टॉक्स ज़रूर मिल जाएंगे। ऐसे मत समझना दोस्तों कि ये स्टॉक जो है हंड्रेड परसेंट ऊपर ही जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप एक इंपॉर्टेंट डिसीजन करके पैसे आपके इन्वेस्ट कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों 50 डेज टू 100 डेज पे ये सेट है। इसके सेटिंग्स में जाकर आप इसमें, अ, कस्टमाइज़ कर सकते हो यहाँ पे। तो यहाँ पे आप सेट कर सकते हो दोस्तों, जैसे कि, अ, लेस देन हम अगर 100 डेज टू 100 डेज पे भी चले जा सकते हैं। और इसके हिसाब से जो है दोस्तों यहाँ पे नाम बदल गए हैं। तो दोस्तों इस, अ, तरह से हमने जो है वो golden crossover कैसे दिखता है ये भी जान लिया है। पर दोस्तों आपको एक और चीज़ पता होनी ज़रूरी है जो कि है death crossover. Death crossover क्या होता है, यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों कि शॉर्ट टर्म वाली लाइन जो है वो लॉन्ग टर्म वाले लाइन को ऊपर से कट कर रही है और नीचे चली जा रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा बहुत लॉस हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे इसको कहते हैं डेथ क्रॉसओवर। तो इस टाइम पे जो है दोस्तों आप स्टॉक्स, अ, बाय करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे वेट कर सकते हो। और यहाँ पे वापस एक golden crossover हो चुका है जिसके बाद ट्रेंड ऊपर चला गया है। तो दोस्तों इसके बाद जो है आप ScanX के वेबसाइट पे जाकर वापस, अ, क्रॉसओवर में जा सकते हो स्क्रीनर्स के थ्रू ही। टेक्निकल क्रॉसओवर में यहाँ पे आप देख सकते हो डेथ क्रॉसओवर भी अवेलेबल है, गोल्डन तो है ही, और काफ़ी अलग-अलग स्क्रीनर्स भी अवेलेबल है। तो दोस्तों ये था golden crossover और डेथ क्रॉसओवर। इसके द्वारा आप एक इन्फॉर्म डिसीजन कर सकते हो और इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you.